दोस्तों, अगर आप चाहते हैं कि स्टडी आईक्यू के हर एक वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे तो आपको स्टडी आईक्यू चैनल को सब्सक्राइब करना है, बेल आइकन पर क्लिक करना है, जिससे आप कोई भी वीडियो मिस नहीं करेंगे। नमस्कार दोस्तों, आपको याद होगा दो दिन पहले मैंने एक वीडियो बनाया था जहां पर आरबीआई के द्वारा जो उसकी बाई मंथली मॉनेटरी पॉलिसी होती है, ये मैंने आपको इस वीडियो में एक्सप्लेन किया था। तो इस पर्टिकुलर वीडियो में मैंने आपको एक बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ बताई थी कि यहाँ पर आरबीआई ने निर्णय लिया है कि एक कमेटी बनाई जाएगी under the chairmanship of KV Kamath. तो हम इस वीडियो में जानेंगे कि आखिरकार ये जो कमेटी है उसका रोल क्या होगा, क्या करने वाली है ये कमेटी, किस चीज़ में मदद करेगी। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। मैं हूं अंकित अग्रवाल और अपडेट के लिए आप मुझे फॉलो कर सकते हैं इंस्टाग्राम, फेसबुक और ट्विटर पर। मेरे लेक्चर की हर पीडीएफ आपको फेसबुक पर तो मिलेगी ही, प्लस साथ में आप मेरा टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर सकते हैं बाय सर्चिंग अंकित अग्रवाल ऑफिशियल। और अगर आप UPSC की तैयारी कर रहे हैं तो आपके लिए सुनहरा मौका है, स्टडी आईक्यू लाया है आपके लिए स्मार्ट कोर्सेज, जिसके थ्रू आप अपनी प्रिपरेशन और भी ज़्यादा अच्छे तरीके से कर सकते हैं। तो जैसा कि दोस्तों आप यहाँ पर न्यूज़ में देख सकते हो, RBI forms five member expert committee to oversee one time debt recast. ये हम जानेंगे, लेकिन सबसे पहले मैं आपको बता दूं जो KV Kamath जो चेयरमैन रहेंगे इस कमेटी के, वो फॉर्मर आईसीआईसीआई बैंक सीईओ रह चुके हैं। इवन मैंने आपको पिछले वीडियो में बताया था कि जो ब्रिक्स देशों के द्वारा बैंक बनाया गया था न्यू डेवलपमेंट बैंक, उसका भी जो सबसे पहले हेड थे वो भी आपके kv Kamath थे। तो ये पर्टिकुलर जो कमेटी होगी इसमें पांच मेंबर्स होंगे, एक kv Kamath और बाकी के चार मेंबर्स आप यहां पर देख सकते हो। एडिशनली यहां पर आरबीआई ने यह बोला है कि इसमें हो सकता है हम आगे चलकर और भी मेंबर्स को ऐड कर सकते हैं। तो यहां पर यह कमेटी हो गया, इसका रोल क्या होने वाला है, इस पूरे वीडियो का जो सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट है उसको आप ध्यान से समझने की कोशिश करिएगा। ये जो कमेटी है वो रिकमेंडेशन देने वाली है, किसको देगी? ऑब्वियस सी बात है आरबीआई को। आरबीआई उस रिकमेंडेशन के तौर पर यहां पर जो भी रिकमेंडेशन आएगा उसके हिसाब से यहां पर फाइनल जो निर्णय है वो लेने वाली है, राइट। तो रिकमेंडेशन है, मैंडेटरी नहीं है, पहली चीज याद रखना। ये रिकमेंडेशन क्या होगा, किस चीज पर रिकमेंडेशन देगी, तो आप ध्यान से देखिए, जब से यहां पर कोविड नाइनटीन पैंडेमिक आया है इसकी वजह से हमारे देश के अंदर बहुत सारे बिजनेसेस, बहुत सारे सेक्टर्स, उनके ऊपर बहुत ज़्यादा इंपैक्ट देखने को मिला है। पिछला जो तीन चार महीने का लगातार लॉकडाउन देखने को मिला था, इसकी वजह से डिमांड में कमी थी, सेल्स नहीं हो पा रहा था। और स्पेशली अगर मैं टूरिज्म इंडस्ट्री की बात करूं, रियल इस्टेट सेक्टर की बात करूं, हॉस्पिटैलिटी सेक्टर की बात करूं, बहुत ज़्यादा इंपैक्ट देखने को मिला है। अब क्या हुआ है, इस तरह की जो बिजनेसेस हैं, इंडस्ट्रीज हैं, उन्होंने बहुत सारे लोन लिए हुए थे बैंकों से, अलग-अलग फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन से। तो ऑब्वियस सी बात है, अगर यहाँ पर सेल नहीं होगा, अगर वो बिजनेस ग्रो नहीं करेंगे तो वो अपना लोन कैसे रीपे कर पाएंगे। तो एक तरफ प्रॉब्लम इन सारे सेक्टर्स में है और दूसरी तरफ जो प्रॉब्लम है वो आपका फाइनेंशियल सेक्टर के ऊपर आने वाला है। हमें ऑलरेडी पता है कि फाइनेंशियल सेक्टर की हालत क्या है हमारे देश में, एनपीए लगातार बढ़ते जा रहा है और मैंने एक वीडियो भी बनाया था रिसेंटली, आपको बताया था कि जो एनपीए है वो 9% से बढ़कर 14-15% तक जा सकता है, जो कि एक बहुत ही ज्यादा स्ट्रेस डालेगा हमारे फाइनेंशियल सेक्टर के ऊपर। तो इन सारे चीजों को देखते हुए यहां पर आरबीआई ने निर्णय लिया कि जब ये लोन रीपे नहीं कर पाएंगे तो यहां पर जरूरी है कि वो जो लोन था उसका प्रॉपर रिजोल्यूशन हो सके यहां पर, ठीक है। तो ये जो आप देखिए, ये जो रिकमेंडेशन देगी ये कमेटी, ये किस पर देगी? The required financial parameters to be factored into the resolution plan. अब इसको हम एक एक करके समझते हैं। सबसे पहले आप समझ लो रेजोल्यूशन प्लान्स क्या होता है। इट इज अ प्रपोजल, मतलब कि एक प्रपोजल होता है किस चीज पर? A resolution to the problem of corporate debtors insolvency. इसका मतलब ये हुआ कि कोई कॉर्पोरेट है, कोई बिजनेस है, उसने यहां पर लोन लिया था तो वो कॉर्पोरेट क्या बन जाएगा? डेटर बन जाएगा। और जो फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन है जिसने लोन दिया था वो क्या बन जाएगा? क्रेडिटर बन जाएगा। तो यहां पर ये जो डेटर है वो जब इनसॉल्वेंट हो जाता है, मतलब कि केपेबल नहीं होता है उस लोन को रीपे करने के लिए, तो उसको इनसॉल्वेंट कहते हैं, राइट। तो यहां पर ये जो इनसॉल्वेंट हो गया है, लोन रीपे नहीं किया जा पा रहा है, उसके ऊपर एक प्रॉपर प्लान होना चाहिए, एक प्रॉपर रेजोल्यूशन होना चाहिए, ताकि आगे चलकर ये जो लोन लिया गया था वो किसी भी प्रकार से पेमेंट किया जा सके फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस को। तो यहां पर क्या होगा, एक तो जो बिजनेस है उसको ज्यादा इंपैक्ट ना आए और जो फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस जिन्होंने लोन दिया था उनका एनपीए ना बढ़ जाए, ये मेन मकसद होता है रेजोल्यूशन प्लान का और इसी को हम रेजोल्यूशन प्लान कहते हैं। तो अब मैं वापस आता हूं कि इस कमेटी का रोल क्या होने वाला है। यहां पर यह रोल ये होगा कि इस समय वो सारे बिजनेसेस जो कि कोविड नाइनटीन की वजह से इंपैक्ट हुए हैं, ध्यान रखिएगा सिर्फ जो कोविड नाइनटीन से इंपैक्ट हुए हैं, पहले के जो बिजनेस इंपैक्ट हुए थे उसका इससे कोई लेना देना नहीं है, सिर्फ कोविड नाइनटीन से जो इंपैक्ट हुए हैं उन, उन वो जो लोन रीपे नहीं कर पा रहे हैं, जो इंसॉल्वेंट हो गए हैं, उनके लिए प्रॉपर एक रेजोल्यूशन प्लान हो। अब देखिएगा रेजोल्यूशन प्लान लाना इतना आसान नहीं होता है, इसमें बहुत सारे पैरामीटर्स, बहुत सारे फैक्टर्स को देखना होता है। जैसे कि अगर हम कहें कि एक पर्टिकुलर रेजोल्यूशन प्लान हो वो सभी के लिए लागू होगा, क्या ये पॉसिबल है? नहीं पॉसिबल है। आपने देखा है कोविड नाइनटीन के समय कई सारे बिजनेसेस ऐसे हैं जो कि एसेंशियल गुड्स के ऊपर मैन्युफैक्चरिंग करते हैं, तो क्या उनके ऊपर कोई बहुत ज्यादा इंपैक्ट आएगा? नहीं आएगा। तो उनके लिए एक अलग तरह का रेजोल्यूशन प्लान होना चाहिए। वो सारे सेक्टर्स जो कि बहुत ज्यादा इंपैक्ट हुए हैं, जैसे कि रियल एस्टेट की मैंने बात की, तो उनका रेजोल्यूशन प्लान थोड़ा डिफरेंट होना चाहिए। तो ये सारे जो सेक्टर स्पेसिफिक बेंचमार्क हैं उन सभी को यहां पर मद्देनजर रखते हुए ये जो कमेटी है वो एक रिकमेंडेशन देगी आरबीआई को कि ये जो रेजोल्यूशन प्लान है वो किस तरह का होना चाहिए। ये मेन रोल रहने वाला है। आई होप कि आपको समझ में आ गया होगा कि ये कमेटी क्या करने वाली है।
अब यहाँ पर आप देखिए कि जब ये रिकमेंडेशन देगी कमेटी, मैंने आपको क्या बोला था कि जरूरी नहीं है कि आरबीआई को उसको एक्सेप्ट करना ही पड़ेगा। यहाँ पर जैसे ही रिकमेंडेशन दिया जाएगा कमेटी के द्वारा, उसके विद इन थर्टी डेज आरबीआई क्या करेगी, इसको यहाँ पर नोटिफाई कर देगी, पब्लिक में जारी कर देगी कि ये प्रॉपर्टी जिन्होंने लोन लिया था वो लोन रिपे नहीं कर पा रहे हैं, तो ये जो रेजोल्यूशन प्लान आया है इसके अकॉर्डिंगली वो लोग अपना जो लोन है उसको रीस्ट्रक्चर कर सकते हैं। जैसे कि अगर मैं कहता हूं कि यहाँ पर किसी ने एक करोड़ रुपए उधार लिया था किसी बिजनेस ने, अब वो रिपे नहीं कर पा रहा है, तो यहां पर एक प्रॉपर रेजोल्यूशन प्लान होगा। इसके अकॉर्डिंगली हो सकता है कि वन करोड़ जो कि चार साल में पे करना था, अब इसको पांच साल में किया जाएगा। कौन कौन बिजनेस इस रेजोल्यूशन प्लान के अंदर आ सकते हैं, वो सभी चीजों के ऊपर जो रिकमेंडेशन है वो कमेटी के द्वारा दिया जाएगा। अब मैं आगे चलता हूं। यहां पर क्या है कि आरबीआई ने कुछ कंडीशंस भी सेट कर रखे हैं, प्री सेट कंडीशन, वो सभी के ऊपर लागू होंगे। जैसे कि यहां पर ये जो रेजोल्यूशन प्लान है वो पंद्रह सौ करोड़ के ऊपर के लोन पर ही लागू होगा। आ रहा है समझ में? मतलब कि कोई बिजनेस है उसने पंद्रह सौ करोड़ से जो ऊपर के उधार लिए हैं उसी के ऊपर लागू होने वाला है। अगर आपने हजार करोड़ के यहाँ पर लोन लिए हुए हैं तो ये रेजोल्यूशन प्लान उस बिजनेस के ऊपर लागू नहीं होगा। तो ये थ्रेशोल्ड है, आपके एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ही इंपॉर्टेंट है, इसको ध्यान रखिएगा। अब दोस्तों मैंने एक बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज आपको बताई थी अभी कि ये जो रेजोल्यूशंस हैं वो यहाँ पर सिर्फ जो कोविड की वजह से वो कंपनीज अफेक्ट हुए हैं, बिजनेसेस अफेक्ट हुए हैं, उनके ऊपर ही लागू होने वाला है। लेकिन ये इंश्योर कैसे किया जाएगा, कैसे पता किया जाएगा कि ये कंपनी जो है कोविड नाइन्टीन की वजह से ही इंपैक्ट हुई है? इसके लिए आरबीआई ने क्या किया है, ये कहा है कि मार्च फर्स्ट तक, आप ध्यान दीजिएगा कि फर्स्ट मार्च के बाद ही तो ये सारे प्रॉब्लम्स स्टार्ट हुए थे, तो यहां पर वो जो जितने भी लोन्स हैं, जो भी बिजनेस ने लोन लिए थे, फर्स्ट मार्च तक उनके लोन्स डिफॉल्ट नहीं होने चाहिए, डिफॉल्ट कैटेगरी में नहीं आने चाहिए। ध्यान रखना है आपको, उन्होंने जो भी लोन लिया था अब वो रिपेमेंट नहीं कर पा रहे हैं, तो अगर आपने फरवरी में ही रिपेमेंट नहीं किया था, जनवरी में ही नहीं किया था, तो आप डिफॉल्ट कैटेगरी में आ गए थे थर्टी डेज से ज्यादा के लिए, तो आपका ये रेजोल्यूशन के अंदर शामिल नहीं किया जाएगा, राइट। किसको शामिल किया जाएगा? जो कोविड की वजह से इंपैक्ट हुए हैं। तो ऑब्वियस सी बात है मार्च के बाद वो सारे बिजनेस जो कि डिफॉल्ट कैटेगरी में आ गए, जो अपना लोन रिपे नहीं कर पा रहे थे, वही बिजनेसेस को यहां पर इस रेजोल्यूशन के अंदर लाया जाएगा। और क्या अलग कोई और भी कंडीशंस है इसके अंदर दोस्तों? यहां पर जी हां बिल्कुल कंडीशन है कि जो रेजोल्यूशन है ये जो भी है ये यहां पर थर्टी फर्स्ट ऑफ दिसंबर तक इन्वोक करना है। इन्वोक करने का मतलब ये हुआ कि जो भी यहां पर बिजनेसेस इस रेजोल्यूशन प्रोसेस के अंदर आना चाहते हैं उनको थर्टी फर्स्ट मार्च तक नोटिफाई करना होगा कि हाँ मैं इसके अंदर आना चाहता हूं, हम, हम जो है रिपेमेंट नहीं कर पा रहे हैं, तो हमें एक प्रॉपर रेजोल्यूशन प्लान चाहिए। तो थर्टी फर्स्ट दिसंबर तक का ही टाइम है। और जब एक बार यहां पर उन्होंने इन्वोक कर दिया कि ये लोन को रेजोल्यूशन के तौर पर भेजा जाएगा, तो उसको विद इन 180 डेज इंप्लीमेंट करना होगा। ऐसा नहीं है कि वो सालों साल चलता रहेगा, तो विद इन 180 डेज। तो मैं कह सकता हूं कि अगर सपोज कोई बिजनेस ने अपना थर्टी फर्स्ट दिसंबर को ही इन्वोक किया है तो मैक्सिमम क्या होगा उसके पास यहां पर करीब छः महीना बचेगा जिसके तौर पर वो अपने रेजोल्यूशन को इन्वोक कर सकता है। तो आई होप कि ये सारी चीज़ें समझ में आ गई होंगी आपको। और यहाँ पर एक और चीज़ है, इस पर्टिकुलर फ्रेमवर्क के अंदर जो भी लेंडिंग इंस्टीट्यूशंस हैं, जैसे कि बैंक्स हो गए, फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस हो गए, जिन्होंने लोन दिया था, वो यहाँ पर अपने लोन को, लोन का जो टेनोर है उसको बढ़ा सकते हैं। फॉर एग्जांपल मैं आपसे कहता हूं कि एक कोई रिलायंस है या फिर कोई भी बिजनेस है, उन्होंने लोन लिया था, उनको 2025 तक पे करना था, राइट। तो यहां पर आरबीआई ने कहा है कि आप मैक्सिमम जो लोन का टेनोर है वो दो साल तक ही बढ़ा सकते हो, दो साल से ज्यादा नहीं बढ़ा सकते हो। हो सकता है आप 2025 से इसको 2026 कर दो, क्योंकि अभी आप लोन रिपेमेंट नहीं कर पा रहे हैं, तो 2026 कर दीजिए या फिर 2027 तक कर दीजिए, लेकिन उससे ज्यादा एक्सटेंड आप नहीं कर सकते हैं। और यहां पर मोराटोरियम भी चाहे तो लगा सकती है। याद होगा आप सबको कि मोराटोरियम का मतलब क्या होता है। इसका मतलब ये हुआ कि उस पर्टिकुलर टाइम पीरियड तक जो भी यहां पर ईएमआई प्रिंसिपल जो भी होता है उसको देने की आवश्यकता नहीं है, राइट। तो ये भी चीज लगा सकती है, ये मेन आपके फ्रेमवर्क के अंदर ही आएगा। और लास्ट में जाने से पहले जब परसों प्रेस कॉन्फ्रेंस हो रही थी और इवन जो भी डॉक्यूमेंट आया है उसमें ये बोला गया कि ये रेजोल्यूशन प्लान लाने का जो सबसे इंपॉर्टेंट मकसद है, ऑल्दो मकसद तो काफ़ी कुछ है, जैसे कि बिजनेस को बताना है, काफ़ी देश की इकोनॉमी को बढ़ाना है, लेकिन सबसे इंपॉर्टेंट जो अंडरलाइंग थीम है वो ये है कि जो हमारा बैंकिंग सेक्टर ऑलरेडी स्ट्रेस में आ गया था वो और ज़्यादा स्ट्रेस में ना आ जाए, ऐसा ना हो जाए कि जो एनपीए है वो बहुत ज़्यादा बढ़ जाए, इसलिए ये हम पर्टिकुलर प्रोसेस के थ्रू आगे बढ़ रहे हैं। तो ये सारी चीज़ें दोस्तों मैंने यहाँ पर कंप्लीट कर दी हैं। और एक इंपॉर्टेंट चीज़ मैं बता दूं, रिसेंटली मैंने आईबीसी के ऊपर भी ये वीडियो बनाया था, कई लोगों के रिक्वेस्ट थे कि सर इसके ऊपर जरूर बनाइए। तो इसके अंदर एक रिसेंटली प्री पैक करके कुछ लाया गया है, तो आप चाहें तो वीडियो देख लीजिएगा, मैंने आईबीसी के बारे में भी उसके अंदर एक्सप्लेन किया है अच्छे से। तो आई होप दोस्तों ये जो वीडियो था रिगार्डिंग KV Kamath committee, इसके बारे में सभी कुछ आपको पता लग गया होगा। अगर आप उनसे इकोनॉमी पढ़ना चाहते हैं, कोई भी कोर्स परचेज करना चाहते हैं, आप स्टडी आईक्यू ऐप पर जा सकते हैं। किसी भी इंक्वायरी के लिए आप उनसे डायरेक्टली इंस्टाग्राम पर जुड़िए। यहाँ पर मैं डेली एक एमसीक्यू डालता हूँ, आप स्टोरीज में जाकर प्ले कर सकते हो। मिलता हूँ आपसे next time, till then thank you very much, see you soon.